दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपका इस वीडियो में हम एमपीसेस के लिए जो एक्ट आते हैं उनको कवर करने ही कोशस करेंगे तो चलिए आइए शुरू करते हैं देगे पहला कोशन है आपका अनसुज जाती और अनसुज जन जाती अत्यचार निवारण अधिनियम 89 अधिन अपराधों का विचारन करने के राजसरकार की सहमती से नियाय को विसेस नियायलै विनिद्रिष्ट कर सकती है तो इसमें अप्सण दिए राज्यपाल उच्छ नियायलै के मुख नियायदीस, सम्मंद्रित जिले के सत्र नियायदीस या विधी मंत्रा ले तो आपका जवाब होगा बी यानि कि उच्छ नयले के मुक्ष नयदीज लेकि दूसरा क्वेशन है इसमें अनुसरी जाती यह जन जाती है उसके अधिन निम्न में से क्या पूर्ट निसिद्ध है गरफतारी पूरु जवानत गरफतारी पश्चात जमानत यह परिविच्छा का लाव यह उप्रोक्त सभी तो आपका जवाब होगा गरफतारी पूरु जमानत यानि गरफतारी को से पूरु जमानत नहीं दिया सकती है इस एक्ट के तुरू तो यह वाला कोई परस्ता के आधार पर किया गया था यदि ऐसा अफ्राद के संबंद में किया गया है पहला है अनसुचित जाती के सदस से किसी भी समधाय के सदस से या उप्रोक्त में से कोई नहीं तो आपका जो जवाब होगा वो होगा ए है इसका अंसर अनुसुजाती के सदस से कि नेश्ट देख लेते हैं यूएन द्वारा सन यह आपको बतानिया को अंतराश्टी महिला वर्स के रूप में मनाया गया था ऐसे फैक्ट आ जाते हैं पीचेस में इस वज़े से यह कोशन यह आपर दे दिया है यह आपका 1975 इसका है 1975 आप देख लें तीसरा जो कोशन है यह अधिन अपराद अभियोजन में नियाले निम्न में से क्या उपधारित कर सकता है तो इसका मैं अंसर बता देता हूँ आपको डारेक्ट इसका अंसर है यह सारे ही सही है नेक्ष्ट देख लेते हैं इधर नौवा जो साइड में कोशन है अनसुजित जाती और अशी एस्टी एक्ट के अधिन अपराद के लिए अभियोजन में अभियुक्त अपने बचाव में अभिवावक नहीं ले जा सकते कि यह आपको बताना इन आप्शनों को आप पढ़ का विसे नहीं हो सकती तो यह इसका आंसर है देखे यह इंपोटेंट कोशन है दसमा मानवा दिकार दिवस कम बनाया जाता है आपको पता होना चाहिए क्योंगे पीसे से क्वेशन अमेशा आ जाते हैं एक तरह से तो इसका आंसर है दस दिसम्बर को कि यह साइड में चौता क्वेशन देख लेते हैं स्टी एक्ट के अधिनी विसेश न्याल एन्यम्न में से कौन से सकती का प्रयोग नहीं कर सकता व्यक्ति को ठाना संपत्ति को का अपहरण व्यक्ति का माप लिया जाना सामुइक जुर्माना आरोपित करना तो इसका आंसर जो है डी है सामुग जुर्माना नहीं ले सकता है और आपको पांचों कुशन है भारती संव्यदान के अनुच्छे सत्रे का संबन्द आपको पताई होगा असपर्षता मुन मुलन से है तो यह आंसर हो जाता है इधर देख लेते हैं 11 कुश्चन सिविल अध्गास समरक्ष अच्छे से देख लेकर कोश्चन यहीं से बनते हैं एधर थेटवां कुश्चन देख लेते हैं SCHT Act के अधिन किये गए अपराद का अनुवेश्ण ऐसे पुरुषतगारी द्वारा किया जाएगा जो रैंक से कम ना होई डेट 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 वरना आपको किसके द्वारा किये जाएगा तो आपको पता वहीं साथ कुश्चन आभी चुका है एक बार और इसका जो अंसर है उप अधिचक इसका जो अंसर है उप अधिचक है इधर देख लेते हैं 12 वहाँ कुश्चन अश्परस्ता से उदभूत अपराद गठत नहीं होगा जबकि इसका अंसर बताना है आपको 12 का तो इसका अंसर है डी तो डारेक्टली डी देख लेते हैं तो इसका अंसर यह अभिक्ट और परिवादी पीड़त समान सामाजिक समू से है तो यह इसका अंसर तेरा वाद देख लेते हैं अधिकार सिविल अधिकार संचण अधिनियम का विस्तार है किसका विस्तार है तो इसका जवाब मैं दि लेते हैं धारवा क्वेशन काउंकि इधर ही पढ़ रहा है इस वह एसे ऐसे ब्यक्ति के निस्कासन का प्रावधान जिसके द्वारा अपराद के लिए जाने की संभावना है अनसुज जाती एवन जन जाती अधिनियम में प्रावधाने तहां कौन सी दारा के तहद तो यह आ जो है प्रवर्त भुगाता कब भुगाता डेट बता नहीं है आपको तो यह तो इंपोटेंट है आप एंप पीस का देने आ रहे हैं पतावना चाहिए इसका अंसार तीस जनवरी 1990 को और एधर की शायट देख लेते हैं 19 वा कोश्चन यह वाला विसेस नयालया की इस्ताप ड़ल एक्ट है वह है अनसूचित जन्जाती की उनठी के लिए प्राधान है जो और अप्षन को आप पढ़ सकते हैं और बता सकते हैं क्या है इसका अंसर मैं आपको अंसर बता देता हूँ इसका अंसर है सनरच्छा विभेध का सिद्धांथ तो यह आपको ध्यान में रख राज सरकार उच्छ न्याय रहके न्याय दिस से परामर्स करें, एक सेसन न्याय को विश्च न्याय रहक के रूप में निद्रिष्ट करेगी, तो आपके सामने हैं, आप पढ़ सकते हैं, इसका आंसर मैं आपको बताता हूं, इसका आंसर है आपका प्रतेक जिले के लिए, त और मैं आपको जो है आंसर बता देता हूँ प्रतेक विसेश न्यालय के लिए तो यह इंपोटेंट है ध्यान में रखकें से लर सोलेमा क्वेक्षन देख लेते हैं हम निम्न सक्तियों में कौन सी एक अधिन बिनिद्रिष्ट विसेश न्यालय को नहीं दी गई है तो यह उप्षन आप पढ़ लें अच्चे से पॉस करके और मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ तो जो इसका आंसर है वो है आपका बी पुलिस से भिन किसी ब्यक्ति को अतरेक्त अन्वेशन करने के लिए अधिकरत करना तो यह नहीं दी गई है और आपका इधर की शाट देख लेते हैं हम 22 कुश्चन CRPF की दारा 438 SCMST अधिनियम के उल्लंगन के आरोपी पर दारा जो है यह पढ़ सकते हैं आपर मैं आपको आंसर बता देता हूँ आंसर इसका लागू नहीं होगा यानि लागू नहीं होगा यह CST पर CRPF की दारा यह और यह और और नेक्ट देख लेते हैं तेईसमा अनुसुचित जा है वह हो जाएगा केन सरकार को है केवन और राज सरकार को नहीं है यह दन नीचे हम 17 कुशन पढ़ा लेते हैं अनुसुचित जाती हम जन जाती हैं यह सेश्ट अधिनियम के अधिनियम के अपराधों का विचारन विचारन करने के सैसन नियाल है देखिए यहां पर आणसर है इसका उप्रिफ्ट मेंस सभी सीग्र विचारन संब्ध विचारन इस चार तीनों ही आणसर है इसके 24 वां कुशन देख लेते हैं अधिनियम के अधिन बनाया गया कोई भी नियम बनाने के पश्चाद डेटेटेटेटेस के समच रखा जाता है किसके समच रखा ज आएगा जब वह कुल डेक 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 डेस दिनों के लिए सत्र में हो तो इसका अंसर जो है मैं आपको पता देता हूं तो इंपोटेंट है यह तो दोस्तों हम एक वीडियों 25 कोशन करने की कोशिस करेंगा बागी बच्चे हुए दूसरे वीडियो में आएंगे और जि के लिए टेस्सीरीज भी विजन आएस की मैंने डाल रखी है वीडियो बनाके तो नहीं देख सकते हैं और लाइक करें सेयर करें जिससे जाए से ज़्यादा लोगों तक यह पहुंच सके